जै स्री क्रिष्णा आई ये सुनते हैं आज गुरुवार के दिन भग्मान विश्डू की यह कथा ब्रिहस्पती वह गुरुवार के दिन भग्मान विश्डू की पूजा की जाती है भग्मान विश्डू की पूजा करने से धन, बिद्य, मान सम्मान, प्रतिष्ठा और कई अन्यमनुवांचित्फल की प्राप्ती होती है धार्मी क्रंथों की अंसार गुरुवार को भग्मान विश्डू की पूजा का बिधान है गुरुवार के दिन ब्रत और कथा सुनने से घर परिवार में शुक्षम्रीधी बनी रहती है हिंदू धर्में हर दिन किसी न किसी भग्मान की पूजा की जाती है इसमें गुरुवार का ब्रत बड़ा ही फलदाई माना जाता है ब्रिहस्पती के दिन जगत पालग स्रीहरी मिश्रू की पूजा का बिधान है कई लोग ब्रिहस्पती देव और केले के पेर की भी पूजा करते है ब्रिहस्पती देव को बुध्धी का कारक माना जाता है केले के पेड को हिंदू धर्मानुसार बेहत पवित्र माना जाता है कथा के अनसार प्राचिन काल की बात है किसी राजय में एक बड़ा प्रतापी और दानी राजा राजय करता था वह हर गुरुआर को ब्रत रखकर दिन दुखियों की मदद करके पुण्य प्रात करता था परंतु ए बाद उसकी राणी को अच्छी नहीं लगती थी वह न तो ब्रत करती थी और नहीं दान पुण्य में विश्वास रखती थी इतना ही नहीं वह राजा को भी ऐसा करने से मना करती थी एक समय की बात है राजा शिकार खेलने के लिए बन गए घर पर राणी और दासी थी उसी समय गुरु बिहस्पती देव साधू का रूप धारड कर राजा के दर्वाजे पर भिच्छा मांगने आये साधू ने जब रानी से भिच्छा मांगी तो वह कहने लगी हे साधू महाराज मैं इस दान और पुण्य से तंग आ गई हूँ आप कोई ऐसा उपाय बताएं जिससे की सारा धन नश्ट हो जाए और मैं आराम से रह सकूं इतना सुनकर बिहस्पती देव ने कहा हे देवी तुम बड़ी विचित्र हो संतान और धन से कोई दुख्षी होता है अगर अधिक धन है तो इसे सुवकारियों में लगाओ, कुवारी कन्याओं का विवाह कराओ, विद्याले और बाग बगीचे का निर्मार कराओ जिससे तुम्हारे दोनों लोग सुधरे, परंतु साधू की इन बातों से रानी को खुसी नहीं हुई उसने कहा कि मुझे ऐसे धन की आवश्यक्ता नहीं है, जिसे मैं दान दो और जिसे सम्हाले में मेरा सारा समय नष्ट हो जाए तब साधू ने कहा, अगर तुम्हारी ऐसी इच्छा है तो मैं जैसा तुम्हें बताता हूँ तुम वैसा ही करना, गुरुवार के दिन तुम घर को गोबर से लीपना, अपनी बालों को पीली मित्ती से धोना, राजा से हजामत बनाने को कहना, भोजन में मास मदीरा का प्रियोग करना कप्रे धोवी के यहां धुन्ने देना इस प्रकार साथ ब्रहस्पती वार करने से तुम्हारा समस्त धन नश्ट हो जाएगा इतना कहकर साधू के रूप में ब्रहस्पती देव अंतर ध्यान हो गए साधू के अंसार कही बातों को पूरा करते हुए रानी को केवल तीन ब्रहस्पती वार ही बीते थे कि उसकी समस्त धन समपत्ती नश्ट हो गई भोजन के लिए राजा का परिवार तरसने लगा तब एक दिन राजा ने रानी से बोला कि हे रानी तुम यही रहो मैं दूसरे देश को जाता हूँ क्योंकि यहाँ पर सभी लोग मुझे जानते हैं इसलिए मैं कोई छोटा कारे नहीं कर सकता ऐसा कहकर राजा दूसरे देश चला गया वहाँ वह जंगल से लकड़ी काट कर लाता और सहर में बेचता इस तरह वह अपना जीवन व्यतीत करने लगा इधर राजा के पर देश जाते ही राणी और दासी दुख्षी रहने लगी एक बार जब राणी और दासी को साथ दिन तक बिना भोजन के रहना पड़ा तो राणी ने अपनी दासी से कहा ये दासी पासी के नगर में मेरी बहन रहती है वह बड़ी धनवाद है तु उसके पास जा और कुछ लेया ताकि थोड़ी बहुत गुजर्बसर हो जाए दासी राणी की बहन के पास गए उस दिन गुरुवार था और राणी की बहन उस समय ब्रहश्पती वारब्रत की कथा सुन रही थी दासी ने राणी की बहन को अपनी राणी का संदेश दिया लेकि राणी की बड़ी बहन ने कोई उत्तर नहीं दिया जब दासी को रानी की बहन से कोई उत्तर नहीं मिला तो वह बहुत दुखी हुई और उसे क्रोध भी आया दासी ने वापस आकर रानी को सारी बात बता दी एसुनकर रानी ने अपने भाग्य को कोशा उधर रानी की बहन ने सोचा कि मेरी बहन की दासी आई थी परन्तु मैं उससे नहीं बोली इससे वह बहुत दुखी हुई होगी कथा सुनकर और पूजा समाब्द करके वह अपनी बहन के घर आई और कहने लगी हे बहन मैं ब्रिहस्पतिवार का ब्रत कर रही थी तुम्हारी दासी मेरे घर आई थी परतु जब तक कथा होती है तब तक न तो उठते हैं और नहीं बोलते हैं इसलिए मैं नहीं बोली बताओ दासी क्यों आई थी रानी बोली बहन तुमसी क्या छिपाओं हमारे घर में खाने तक को अनाज नहीं है ऐसा कहते कहते रानी की आखें भर आई उसने दासी समेक पीछले साथ दिनों से भूखे रहने की पूरी बात अपनी बहन को बता दी रानी की बहन बोली देखो बहन भगवान भिहस्पती देव शब की मनों कामना को पूर करते हैं देखो सायद तुम्हारे घर में अनाज रखा हो पहले तो रानी को विश्वास नहीं हुआ पर बहन के आग्रह करने पर उसने अपनी दासी को अंदर भेजा तो उसे सचमुज अनाज से भरा ये घरा मिल गया यह देखकर दासी को बड़ी हैरानी हुई दासी रानी सी कहने लगी ही रानी जब हमको भोजन नहीं मिलता तो हम ब्रत ही तो करते हैं इसलिए क्यों न इनसे ब्रत और कथा की विधी पूछ ले जाए ताकि हम भी ब्रत कर सके तब रानी ने अपनी बहन से ब्रिहस्पतिवार ब्रत के बारे में पूछा उसकी बहन ने बताया ब्रिहस्पतिवार के ब्रत में चने की दार और मुनक्का केले की जड में अर्पित करें तथा दीपक जनाएं ब्रत कथा सुने और पीला भोजन हे करें इससे ब्रिहस्पति दिव और भगवान विश्रू प्रशन होते हैं ब्रत और पूजा की विधी बताकर रानी की बहन अपने घर को लोट गई साथ दिन के बाद जब गुरू आ रहाया तो रानी और दासी ने ब्रत रखा वह घुर साल में जाकर चना और गुर लेकर आए फिर उससे केले की जड तथा विश्रू भगवान की पूजा की अब पिला भोजन की चिंता को लेकर दोनों बहुत दुखी हुई चुकि उन्होंने ब्रत रखा था इसलिए ब्रहस्पती देव उनसे प्रशन थे वह एक साधारण व्यक्ति के रूप धारण कर दो थालों में पिला भोजन दासी को दे गए भोजन पाकर दासी प्रशन हुई और फिर रानी के साथ मिलकर भोजन ग्रहर किया उसके बाद वह सभी गुरुवार को ब्रत और पूजा करने लगी ब्रहस्पती देव की क्रिपासे उनके पास फिर सिधन संपत्ति आ गए परंतु रानी फिर सि पहले की तरह आलस करने लगी तब दासी बोली देखो रानी तुम पहले भी इस प्रकार आलस्य करती थी तुम्हें धन रखने में कश्ट होता था इस कारण सभी धन नश्ट हो गया और अब जब देव ब्रहस्पती की क्रिपासे धन मिला है तो तुम् परंजाते हुए दासी कहती है कि बड़ी मुसीबतों के बार हमने ये धन पाया है इसलिए हमें दान पुंड्य करना चाहिए भूखों को भोजन कराना चाहिए और धन को शुकारियों में खर्च करना चाहिए इससे तुम्हारे कुल का यस बढ़ेगा श्वर्ग की प्राप अत्मान कर रानी अपना धन शुकारियों में खर्च करने लगी इससे पूरे नगर में उसका यस बढ़ने लगा ब्रिहस्पतिवार ब्रत कथा के बाद में सद्धा के साथ आती की जानी चाहिए इसके बाद प्रसाद बाटकर उसे ग्रहर करना चाहिए